चलो आज ना ये आलू लच्छा नमकीन को घर में बनाते हैं और एकदम क्रिस्पी बनाने के लिए मैं आपके साथ शेयर करूँगी इसके ऐसे टिप्स जिससे कि ये बहुत कुरकुरी बनेंगी। और साथ में बनाऊँगी एक ऐसा मसाला जिसको नमकीन के ऊपर डालेंगे और नमकीन का स्वाद एकदम डबल हो जाएगा। तो चलो इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने बड़े साइज़ के दो आलू ले लिए हैं। आपके पास घर में जो भी आलू हैं, छोटे या बड़े, आप ले सकते हो। और दो ही आलू में बहुत सारी नमकीन बन के रेडी हो जाएगी। तो यहाँ मैंने आलू को छील लिया है। यार वैसे तो ये चिप्स बनाने का ब्लेड है, बट अगर हम आलू को हल्के हाथों से घिसेंगे तो इसमें से चिप्स नहीं, आलू लच्छे निकल के आएँगे बहुत ही बारीक बारीक। और वैसे अगर चाकू से काटने बैठेंगे तो शाम हो जाएगी यार। ये है एकदम ईजी तरीका, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। देखो एक आलू के ही इतने सारे लच्छे बन के रेडी हो चुके हैं, एकदम पतले पतले हैं। और बस इसी तरीके से मैं दूसरे आलू को भी घिस के आलू के लच्छे बना के रेडी कर लूँगी। और यार सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है इनको धोना, और तब तक धोना इनको जब तक आलू में से सारा वाइट स्टार्च निकल ना जाए। और यार अगर हम ये स्टेप मिस कर देते हैं तो हमारी जो आलू लच्छा नमकीन है वो क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो यहाँ मैं इसको तीन से चार बार धोऊंगी जब तक इसमें से जो पूरा वाइट स्टार्च है वो निकल ना जाए। और अब मैंने थर्ड टाइम इसको धोया है और अभी भी देख लो इसमें काफ़ी ज़्यादा स्टार्च है। और ये है फोर्थ टाइम और अब देखो इसमें बिल्कुल भी स्टार्च नहीं है, पानी एकदम साफ़ है। तो ये आलू अच्छे से धुल चुके हैं। और बस अब मैं आलू में से सारे पानी को अलग कर दूँगी। और ले लिया है मैंने एक कॉटन का कपड़ा जिसके ऊपर मैंने सारे आलू को ऐसे डाल दिया है। अब जितना भी आलू पे एक्स्ट्रा पानी था ना वो सारा सुखाऊँगी मैं इस कपड़े से। और अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप आधे घंटे के लिए इसको हवा में भी रख सकते हो। आलू को थोड़ा साइड में रख के बना लेते हैं एक सीक्रेट मसाला, जिसमें मैं डाल रही हूँ वाइट नमक, चाट मसाला, काली मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और ये एकदम चटपटा सा मसाला बनके रेडी है। और बस अब चलते हैं गैस की तरफ और चढ़ा देते हैं फ्राई पैन। डाल दिया है मैंने ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है तो मैं डाल दूँगी सारे आलू के लच्छे। और अब इनको फ्राई करते टाइम आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा, इनको गोल्डन ब्राउन तो बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको इनको फ्राई करने में लगेंगे करीब सात से आठ मिनट। और देखोगे आप धीरे धीरे हमारे जो ये आलू के लच्छे हैं वो क्रिस्पी होते जाएंगे, थोड़ा सा गोल्डन कलर आ जाएगा। तो बस यहीं पर इनको भाई निकाल लेना है। और ये देखो एकदम क्रिस्पी कुरकुरे से लच्छे बन के रेडी हैं। और अब मैं इस पर डाल दूँगी हमारा जो सीक्रेट मसाला बनाया था ना, बस वही मसाला मैं डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और देखो लग रही है ना कितनी टेस्टी। तो आप इनको बनाकर स्टोर कर सकते हो। और जब भी आपका कुछ चटपटा सा कुछ अच्छा सा खाने को मन हो तो आप इनको निकाल के फटाफट खा लो। और यार ये देखो कितने क्रिस्पी बने हैं, एकदम हाथ से दबाने पर टूट रहे हैं। तो कैसी लगी आपको ये आलू लच्छा नमकीन की रेसिपी, कमेंट करके बताना। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड फैमिली में भी शेयर करना। बाय।